हेलो मेरे भाई, कैसे हो आप सभी? स्वागत है आप सबका मेरे और आपके अपने यूट्यूब चैनल डिसेंट EXPLAINER के अंदर। तो दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए लेके आ चुका हूँ TOKYO revengers की एपिसोड 70। पर कुछ भी कहने से पहले दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। मतलब बोलने के लिए कुछ है ही नहीं यार, फीलिंग एक्सप्रेस करने के लिए। फाइव के हो गए अब हमारे तुम लोग की सपोर्ट से, और जबकि मैं वीडियो भी नहीं डाल पा रहा हूँ फ्रीक्वेंटली, फिर भी तुम लोग इतना सपोर्ट कर रहे हो यार, इसके लिए बहुत बहुत thank you. तो चलो दोस्तों, आज आखिरकार वीडियो आ गई है, तो थोड़ा एंजॉय कर लो वीडियो को। तो दोस्तों, वीडियो में आज हम देखने वाले हैं हानमा और किसाकी का पास्ट। तो चले वीडियो पे चलो। तो दोस्तों, चैप्टर के पहले ही पेज में हमें दिखाया जाता है कि लोगों के बीच के भीड़ में एक बंदा होता है, वो कई सारे लोगों को मार रहा होता है और सब कहते हैं, हे, वो लंबा दिखने वाला लड़का तो काफ़ी ख़तरनाक है, उसने अकेले ही दस लोगों को मार दिया। और उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं वो और कोई नहीं, हानमा होता है। और उस समय जो हमारा हानमा होता है वो रीपर के नाम से जाना जाता था, और उस समय वो किसाकी से भी नहीं मिला था। और तभी दोस्तों हम देखते हैं कि वो अकेला ही दस बंदों को मार देता है। तभी भीड़ के बीच में से दो लोग आते हैं और कहते हैं, हे, तुम हमारे पीछे आओ, तुमसे कोई मिलना चाहता है। और उसके बाद दोस्तों हानमा उनके पीछे जाता है और वहाँ पे किसाकी होता है, और किसाकी उससे कहता है, तो तुम ही वो रीपर हो, हाँ, मेरे साथ शामिल हो जाओ, मेरे चेस के एक प्यादे बन जाओ। और उसके बाद दोस्तों हानमा कहता है कि पता नहीं क्यों, लेकिन किसाकी की बातों की तरफ और उसके ऊपर मेरा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट आ गया, इस वजह से फिर मैं उसके साथ हो गया। और किसाकी को सच में लोगों के दिलों तक पहुंचना आता था, वो हर एक इंसान को मैनिपुलेट कर सकता है। और उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि किसाकी कैसे कियोमासा को मैनिपुलेट करता है, कैसे पाचिन को, और उसके बाद पेयान को, और उसके बाद हानमा और किसाकी एक दिन एक रोड पर चल रहे होते हैं। और उसके बाद किसाकी कहता है, हे हानमा, इस चीज़ को अपने दिमाग में रखना कि तुम मेरे लिए सिर्फ एक औज़ार हो, और जिस दिन मुझे तुम्हारे जैसे औज़ार की ज़रूरत ख़त्म हो जाएगी, मैं तुम्हें किसी दूसरे औज़ार से बदल दूंगा। और उसके बाद हानमा कहता है, हाँ हाँ, फिर मेरी वही रोज़मर्रा वाली ज़िंदगी चालू हो जाएगी, पर तुम्हारे साथ मेरी ज़िंदगी काफ़ी रंगीन है, ये एक सर्कस की तरह है। और उसके बाद किसाकी कहता है कि इसका मतलब भी क्या है बेवकूफ़। और उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि किसाकी काजुटोरा को भी मैनिपुलेट करता है, यूजुहा को भी। और उसके बाद हकाई कहता है कि किसाकी मेरे लिए नए नए शोज़ लाते गया और वो मुझे काफ़ी ज़्यादा एक्साइट करते गई। और उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं वो कैसे तेंजिकू को मैनिपुलेट करता है। और उसके बाद दोस्तों तेंजिकू में जब तेंजिकू आर्क की लड़ाई चल रही होती है, हम देखते हैं कि किसाकी और हानमा एक साइड में बैठे होते हैं। और उसके बाद किसाकी कहता है, हानमा, क्या मैं तुमसे एक सवाल पूछ सकता हूँ? और उसके बाद किसाकी कहता है कि तुमने आखिर मुझे फॉलो क्यों किया, आखिर मैं ही क्यों? और उसके बाद हानमा कहता है कि फ़िक्र मत करो, जब तुम मर जाओगे तब मैं तुम्हारी लाश को यह बात बताऊंगा। और उसके बाद किसाकी कहता है <laughs> इसका मतलब क्या है गधे। और उसके बाद हानमा कहता है अरे फिक्र मत कर यार, बता दूंगा चल। दोस्तों फाइनली वो दिन आता है जहाँ पे किसाकी अम्मा को मारने की प्लानिंग करता है और उसके बाद हानमा उसे कहता है कि मुझे नहीं लगा था तुम कभी अपने हाथ गंदे करोगे किसाकी। फिर किसाकी कहता है कि मैं कुछ चीज़ों के लिए काफ़ी ज़्यादा डेस्परेट हो जाता हूँ। और उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि किसाकी जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा सीरियस होता है और वो कहता है मैं मेन हीरो तो भले ही नहीं बन पाया, पर मैं एक पायरेट ज़रूर हूँ। मुझे नहीं पता कैसे, लेकिन मैं वो चीज़ पा के रहूँगा जो मैं चाहता हूँ। उसके अगले सीन में ही दोस्तों हम तेंजिकू और तोमान की लड़ाई में आ जाते हैं, जहाँ पे MIKEY ने इज़ाना को हरा दिया होता है और किसाकी ने इज़ाना और काकुचो को गोली मार दी होती है। MIKEY उस तक पहुंच ही रहा होता है, तभी हानमा वहाँ बाइक से आता है और किसाकी को उड़ा ले जाता है। और उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि किसाकी किसाकी की मौत हो जाती है और हानमा DRAKEN से लड़ने के बाद वहाँ पे पहुँचता है और वो किसाकी को देख के पूरी तरह से शॉक हो जाता है, क्योंकि किसाकी पूरी तरह से टूटी हुई शरीर के साथ ज़मीन पर पड़ा होता है, बेहिसाब खून के साथ। और उसके बाद दोस्तों हानमा की आंखों से काफ़ी आंसू आने लगते हैं और पर वो बड़ी सी स्माइल के साथ कहता है, कितनी ऐतिहासिक मौत थी तुम्हारी किसाकी। और उसके बाद दोस्तों हम फ्यूचर में आ जाते हैं, जहाँ पे हमारा 26 साल का हानमा बैठा होता है, एक्चुअली 28 साल का होता है वो, हाँ। और उसके बाद दोस्तों वो हानमा किसाकी के ग्रेव के आगे बैठा होता है और कहता है क्या ऊपर सब सही चल रहा है किसाकी। और उसके बाद दोस्तों वो किसाकी के ग्रेव के आगे एक बियर की बॉटल रख देता है और कहता है कि जैसा मैंने तुमसे वादा किया था दोस्त, आज मैं तुम्हें वो सब बताऊंगा। चलो फिर शुरुआत करते हैं। A tale of the pirate and the reaper. और ये पायरेट वो वाला पायरेट नहीं है जो तुम सोच रहे हो वन पीस वाला पायरेट, नहीं, ये वो नहीं है जो समुद्री लुटेरे होते हैं, ये दूसरा पायरेट है, मुझे भी नहीं पता क्या है ये। और उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं मूचो और MIKEY को। और मूचो कहता है कि उस दिन मैंने MIKEY से ये प्रॉमिस किया था कि अब मैं उसके साथ रहूँगा, लेकिन फिर मुझे याद आया कि एक्चुअली में मैं कहाँ बिलोंग करता हूँ। और उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि MIKEY एक दिन मूचो के पास आता है और कहता है मूचो, फिर मूचो कहता है हाँ। और उसके बाद दोस्तों MIKEY अपने हाथ में एक बंदे को उठा के रखा होता है और कहता है क्या तुम इसे मेरे लिए संभाल सकते हो। और उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि वो और कोई नहीं सांजू होता है। और उसके बाद सांजू कहता है हे MIKEY तुम मुझे अब जाने दे सकते हो। और उसके बाद MIKEY कहता है कि बाकी दूसरे डिवीज़न इस बंदे को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या तुम्हें लगता है तुम इसे मेरे लिए कंट्रोल कर सकते हो। और उसके बाद दोस्तों मूचो और सांजू दोनों एक साथ रहते हैं और सांजू काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ तो देता है मूचो को।
क्योंकि वो हर जगह दूसरों के झगड़ों में फंस जाता है। और उसके बाद दोस्तों मूचो उसे अपने फिफ्थ डिवीज़न के बारे में सब कुछ बताता है कि कैसे वो तोमान का सीक्रेट ग्रुप है और उसके बाद वो तोमान के ट्रेडर्स को ढूंढते हैं और इस समय उसे जिसके ऊपर शक है उसका नाम है बाजी। और उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि सांजू और हमारा मूचो वो दोनों एक गेम खेल रहे होते हैं। ये थोड़ा चेस टाइप का ही गेम होता है। फिर जो मूचो होता है वो कहता है कि ये लड़का सच में कितना ज़्यादा बदमाश है, हर जगह ऐसे ही तकलीफ़ें खड़ी करता है, मुझे नहीं पता कि MIKEY इसे अभी तक गैंग में क्यों रख रहा है। और उसके बाद सांजू कहता है क्योंकि मैं उसका बचपन का दोस्त हूँ। और उसके बाद मूचो कहता है तो तुम डिफेंसिव खेलने लगे हाँ। और उसके बाद सांजू कहता है हाँ, किंग की जान, किंग की जान सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है। और उसके बाद मूचो कहता है हम्म, लेकिन वैसे तुम हमेशा योत्सुया गैंग के साथ तकलीफ़ों में क्यों पड़ जाते हो? फिर सांजू कहता है उन लोगों ने मुझे तोमान का मजाक उड़ाते हुए सुन लिया। फिर उसके बाद मूचो कहता है ओह, तुम्हें किंग के ऊपर अपनी नज़र ज़रूर रखनी चाहिए, पर तुम्हें अपने आप को भी संभालना चाहिए। और उसके बाद सांजू कहता है हाँ मुझे माफ़ करना। और उसके बाद दोस्तों एक दिन हम देखते हैं कि जो हमारा मूचो होता है वो एक मास्क लेके आता है सांजू के लिए और कहता है ये लो सांजू, इसे अपने मुंह पर लगा लो, वो स्कार तुम्हारे ऊपर इतना अच्छा नहीं लगता है। और उसके बाद सांजू कहता है बहुत बहुत शुक्रिया तुम्हारा। और उसके बाद दोस्तों वो दोनों ऐसे ही छः महीनों तक एक साथ रहते हैं। और उसके बाद वो कहता है कि मैं एक अकेला बच्चा हूँ और मुझे तुम्हारे जैसा एक बड़ा भाई चाहिए मूचो। फिर मूचो कहता है हाँ तुम भी अब मेरे छोटे भाई जैसे ही हो गए हो। और उसके बाद दोस्तों वो सीन हम देखते हैं जहाँ पे उन्होंने कोकोनोई और उसके बाद इनुई और TAKEYMITCHY को किडनैप कर रखा होता है। और मूचो कहता है कि चीज़ें बहुत ही ज़्यादा अलग हो सकती थी अगर मैं MIKEY से पहले मिला होता। सांजू, आज से तुम जिस रास्ते पे जाना चाहो तुम जा सकते हो, क्योंकि मैं अब से तेंजीकू के साथ जा रहा हूँ। अगर तुम चाहो तो मेरे साथ आ सकते हो, वरना तुम तोमान की तरफ वापस मुड़ सकते हो। तुम्हारे पास दो रास्ते हैं। और उसके बाद दोस्तों जो हमारा सांजू होता है वो कहता है कि अगर तुम मुझसे पूछ ही रहे हो तो मैं बिना किसी दिक्कत के साथ तुम्हारे साथ जाना चाहूँगा बॉस, क्योंकि अब मैं तुम्हारे अंदर रहता हूँ। और उसके बाद दोस्तों हमारा मूचो उसे thank you कहता है। उसके बाद दोस्तों हम फ्यूचर में आ जाते हैं जहाँ पे जो हमारा मूचो होता है वो जेल से छूट गया होता है। और उसके बाद वो सांजू से मिलने जाता है और सांजू कहता है बॉस कॉन्ग्रेट्स कि आप जेल से आज छूट चुके हो। और उसके बाद मूचो सांजू से कहता है हे सांजू, आखिर हम यहाँ क्या कर रहे हैं ये तो। और उसके बाद सांजू कहता है हाँ ये कांटो इंसिडेंट वाली जगह है, मैं आपके लिए कितने दिनों से रुका हुआ था बॉस। और उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि सांजू अपने अंदर से एक तलवार निकालता है और वो मूचो के सीने के आर पार मार देता है और कहता है तुम धोखेबाज, तुमने तोमान को धोखा दिया था। और उसके बाद दोस्तों मूचो कहता है सांजू क्यों?
और उसके बाद सांजू कहता है कि मैं तुमसे हमेशा से झूठ बोलते आया, उसी दिन से। याद करो उस दिन जब हम शोगी खेल रहे थे, मैंने तुमसे कहा था कि किंग किंग ही सबसे ज़रूरी होता है। चेक मेट बॉस। जिस दिन से तुमने MIKEY हमारे राजा को धोखा दिया, उसी दिन से मैं ऐसा करने का सोच रहा था। और मूचो कहता है तो मेरे धोखे की, मेरे धोखे की ये कीमत चुकानी पड़ेगी मुझे, अपनी जान देकर। उसके बाद दोस्तों सांजो उसे मार के वहाँ से चला जाता है। और अब दोस्तों फाइनली हमारा मेन आर्क शुरू होने जा रहा है, जहाँ पे TAKEYMICHY टाइम ट्रेवल करके आया है। अब सारी बैक स्टोरी वो रही ख़त्म और TAKEYMICHY का मेन रोल आ चुका है कि वो क्या करने वाला है। तो आओ थोड़ा बहुत दिखाई देता हूँ, वरना तुम लोग बोलोगे यार मेन आया नहीं कि चैप्टर ख़त्म कर दिया। तो दोस्तों चैप्टर की शुरुआत में हम देखते हैं कि जो हमारा TAKEYMICHY होता है वो बहुत ही रफ्तार से भागते हुए अपने स्कूल की तरफ जाता है और वो कहता है आखिर हुआ क्या, क्या मैं वक्त में पीछे आ गया हूँ? पर ये तो बारह साल पहले नहीं है, ये ये दस साल पहले है। क्या अब मैं एक हाई स्कूल में आ चुका हूँ? अब मैं दो साल बड़ा हो गया हूँ? तो तुम मजाक तो नहीं कर रहे हो? और तभी दोस्तों हम देखते हैं TAKEYMICHY का ग्रुप आता है उसके पीछे से और कहता है हे TAKEYMICHY, अगर तुम यह कर क्या रहे हो, क्या तुम अभी तक नींद में ही हो? और उसके बाद TAKEYMICHY कहता है यामागिशी, माकोटो, ताकुया, आकर तुम सब आखिर ये, ये क्या हो रहा है? और उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि TAKEYMICHY के पीछे से एक बंदा और आता है और उसके बाद वो TAKEYMICHY के गले में हाथ रखता है और कहता है यह TAKEYMICHY, क्या तुमने हमारे फाइनल एग्जाम के लिए पढ़ाई की? और उसके बाद TAKEYMICHY कहता है ए, ए, ये क, क, कौन है? और उसके बाद दोस्तों वो कहता है कि क्या तुम अभी तक नींद में ही हो? और उसके बाद वो कहता है मैं हकाई हूँ। और TAKEYMICHY कहता है हकाई, तुम लोग तो सच में काफ़ी ज़्यादा बड़े हो गए हो यार। और उसके बाद हकाई कहता है चलो चलते हैं क्लास में। और उसके बाद TAKEYMICHY कहता है हे चिफुयू कहाँ है? और उसके बाद दोस्तों वो भागते हुए चिफुयू की क्लास में जाता है और वो दरवाज़ा खोलता है और कहता है हे चिफुयू। और उसके बाद चिफुयू कहता है ओह हे TAKEYMICHY, क्या चल रहा है? और उसके बाद TAKEYMICHY की आंखों में आंसू आ जाते हैं। और दोस्तों इसी के साथ आज का चैप्टर भी ख़त्म होता है। तो मुझे बताना ज़रूर कि आप सबको चैप्टर कैसा लगा। अच्छा लगा तो भी, बुरा लगा तो भी। बुरा लगा तो ज़रूर बताना, अच्छा लगा एक बार नहीं बताओगे तो भी चलेगा। अगर कोई भी कमी रह गई हो तो कमेंट डाउन ज़रूर करना, और या तो फिर तुम मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे वीडियो के रिलेटेड कोई भी अपडेट चाहिए, वीडियो कब आएगी, क्यों नहीं आई अब तक, या फिर क्या क्या वीडियो में अपडेट हो रहे हैं, चैनल में क्या चेंजेस हो रहे हैं, या फिर तुम पर्सनल भी कोई मुझसे सवाल पूछ सकते हो, जो भी तुम चाहो। तो इसके लिए तुम मुझे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो, जो कि तुम्हें आईडी यहाँ पे दिख ही रही है। तो चलो मिलते हैं अगले पार्ट में, और हाँ डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है। तो चलो बाय बाय।